प्रेंड्स आज आ रखे हैं रूड़की के पास पड़ता है लंडोरा लंडोरा में जंडा चॉक जंडा चॉक में हमारे सोनो भीया है है हंसराज जी है उनके पास आ रखे हैं अपको मलवई कबूतरों का शॉक कराने के लिए तो पहले तो आपको मिलाते हैं सवनुभीया से आई है कैसे सब्सक्राइब कर रखे हैं थैंक यू आपने हमें बुलाया चत्पे उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया और शॉक कहुंसा करते हैं वैसे आप सब पंजाबी है मेरे बास टोटली पंजाबी कबूतरों को शॉक कराएंगे आपको जोनके अपास नसले हैं जितनी सब्सक्राइब कर देखते हैं चलिए बहुत बड़िया तो बिना टाइम वेस्कियों लेकी चलते हैं कबूतरों की तरफ आपको तो फ्रेंट्स स्टाट करते हैं आपके साथ में पहले जो है आपको दुबाज दिखवाते हैं जो भीया की सबसे प्रॉनी नसल है जो मतलब की पहले से इनके पास है अभी तक इनके मतलब की स्टाटिंग में वही दादा जी ने उताब कि दादा जी पाल देते फिर पिता जी और फिर अभी निका शौक है तो स्टाट करते हैं वीडियो कि पहला जोगा बूतर है वह तो यह देखिए और यह दो इसकी आंक है फ्रेंट्स आंक की क्लेरिटी देखिए आप अलगी है मजा है आंक के अंदर और यह इसके पर है यह इसका प्रॉपर वजूद है और यह पंजे हैं इसके खुश्क पंजे और बिल्कुल जामनी पंजे जिसे कहते हैं यह देखिए ठीक है उसके साथ में फिर जो मादिन लगाई हुई है फ्लालबी वह आप मादिन देखिए यह है मादिन यह तो आख है इसकी हलका से तिल कटे के लो आप तिल बहे के लो यह देखिए यह इसी के साथ में मादिन लगाई हुई है यह इसके पर हैं शाह परों में हैं और पंजे वही खुश्क एकदम जो होने चाहिए हलके तीलों में है यह जो तीले होते हैं पैरों पे हलके लगे बाल होते हैं देखिए आप और यह प्रॉपर पेर है यह है पेर देखिए इसके बाद चलते हैं खटी आखों कबूतर जो होते हैं बिल्कुल बेदाग बेदागों में तो कुछ यह तो कबूतर है पहले यह तो आख है इसकी पलके देखिए कितनी शांदार है कबूतर की और उसके बाद में परों का वजूद जो है फिलाल अभी कैचक किसा जदने भी हैं सब जो पेर हैं वो थलके हैं इसके पंजे हैं देखिए बिल्कुल सुर्क एकदम क्या बात हैं ऐसे पंजे आशकल देखने को बहुत कम मिलते हैं जो स्पेशली देशी पालते हैं उनमें भी बहुत कम पंजे हैं इतने ज्यादा डाक और कबूतर का वजूद है देखें आप काफी लंबी हाइट का कबूतर है जो कबूतर आपको दिखाया उसकी फीमेल है यह देखिए यह तो इसकी आँख है यह पर है इसके और यह है पंजे चोटे वजूद की कबूतरी है बहुत ज्यादा जादा जाना साहरा है तो तो जो एक्जेकली पेर है वो पेर है यह यह देखेंगे तो फ्रेंट्स अब खटी आँखों में थोड़ा सा अलग आपको वेलेडी दिखाते हैं इसमें जो पीली पलके और दुम फटा हुआ गया है दुम चिरह दुम चिरह जिसे कहते हैं तो पहले तो आप पलके देखें इसकी और इसकी आँख देखें आप है जो बहुत ही कुपसूरत दबल बलकों में हैं मदरासी नहीं पजाबियों में प्योर पंजाबी एक दुम बारेक जो तिल है इसका और उसके बाद में ये इसके पर हैं पर्वी शाह परों में हैं ये ये दुम देखिए सुर्ख एकदम यह देखें आप जो साथ में फीमेल है इसके ये है फीमेल अभी जो करेंट टाइम पे डाली हुए है मुकोई आखों में है और शाहपरों में है और मुकोई के साथ ताकी का बूतरी है और भी बहे तिल में तेल इसका भेह हुआ है निचे की तरह गुराबी पलकों में छोटे वजूदी को बूत्री है बिल्कुल छोटी सी देखिए अब अब एक्जेक्टली तो पेर है यह है पेर यह देखिए कि यह वैला पेर है सर यह है उसके बाद में और एक अच्छी विरेटी हमारे सामने खजाना इस बार मिल गया चोटी चोटे तेह में खेल चोटा साय लेकिन चीज़े बहुत अच्छी अच्छी है कि बारिक तिल में पीली पलकों में आखे बड़ी बड़ी बटन कि देखिए मेरे पक्किया आखे है जैसे मेरा कुता रेक्स और इधर से ताखा है यह देखिए आत पे पॉटी कर दिये इसने कोई बात नहीं भाई बाकी यह इसके पर है और यह इसके पंजे है बिल्कुल जो आपनी बंजे बहुत ही अपसुरत जो भी आपको मेल दिखाया उसके साथ की जो फीमेल है वह दिखाते हैं आपको तो यह तो इसकी आखे हैं फ्रेंड्स सेम आखे सेम पलके सेम ताखापन ताखा पेर है पुरा और चोटे विजूदी कबूतरी ऐसे होनी चाहिए कि मेल बड़ा हो और कबूतरी चोटी हो तभी बच्चे अच्छे निकलते हैं उस पर और पंजे बिल्कुल खुश्क और बहत्री उसके बाद भाई नई वराइट लबियों में यह देखिए कि यह तो आखे हैं इसकी अ हुआ है है यह पर है इसके भाई ओगे मिल्कुल अधिया कुष्क है इसले खुश्क असे तो असी तो नगानी पड़े और यह उसकी फीमेल है आप यह देखिए कि अबी पंजाबर है कि यह पर है इसकी पंजे हैं इसके और जो लंगोर्ट करते हैं यह सफेय दूंग इसके बाद अपनेक्स्ट यह तो आखे हैं फ्रेंट्स पर लंबे एक्दम और यह पंजे इसके बाद में यह इसकी फीमेल है जो भी आपको मेल दिखाया मैंने यह दिखिए कितना प्यारा रिंग है इसके आख का और पर इसके फिलाल भी फाट दिये थे क्योंकि परंद करना है इसे उडान के लिए और बाकी पंजे आप देख लीजिए आप उसके बाद प्रेंट्स यह बच्चा है भी घर का यह मगोई आखो में हैं मिल्कुल पिली पलके यह पर हैं इसके और यह पंजे हैं इसके बाकी दुबाज निकल रहा है यह देखिए आप इसके फ्रेंट्स बाद जो नई वरेटी है लाल चीनों में वह दिखाते हैं आपको तो पहले तो आप आँख देखिए यह देखिए यह आखे है इसकी यह इसके पर है शाह परो में और दुम देखिए दुम का कलर जो है बहुत ही लाजवाब है और यह है पंजे फ्रेंट्स इसके पंजे भाई सभी के पंजे जितने भी है टोटल एकदम डाक किसे कहते हैं मैरून टाइप में है और बहुत ही और खुश्क पंजे एक दम इसके जो फीमिल लगाई है फ्रेंड्स देखें बहुत मजाने वाला है लल दूमी है पर तो आप कलर देख लीजिए और इसके आख का जो में मजा है वह आक के अंदर तो फोकॉस फुल रहेगा भाई द्यान जे देखेंगा एक तुम गोल्डन आ यह जो है आपका जैसे गोल्डन होता है वैसे सेम इस वही कलर है आख का तिल बहुत बारीक है उसके बगल में जो रिंग है वो भी बहुत प्यारा है और आख में जली डाइप की पूरी जली आलग ही दिख रही होगी आपको और यह उस मेल के साथ लगाई जो आपको मैं ल लाल दुबाज की बारी आती है तो यह देखें आप लाल डबे कहते हैं यह पेने लाल दुबाज कहते हैं में बेसिकली दुबाज ही है क्योंकि जो परों में वाईड दिनेस होती है वह होनी चाहिए यह देखें आप जो बाजू है वह वाईड है तो उसे दुबाज में आ ज़े आदर इसकि फीमेल है वह यह ह 느 defer कि ऑज़्स करें यह बीड़ा दुमणने अन् obwohl यहां उसके बाद प्रेंट से नई व सांतु है जनी काल शीने कहते हैं काल शीनी नहीं गुल्दाबे गाहिप्र और बुर्दू में भी कह जाते हैं मुर्डबा साइड में पूज यहां पूज कमें उता है कि अगर इस तरीके से तो बुर्दू में आती है और उसको जड़ाय के तो कल्दू में आती है कि यह देखिए रहे आख इसकी जो टेल है टेल के अंदर जो फैदर्स है वो टोटल फॉर्टीन है तो गिल लेते हैं आगे आपके साथ में एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस क्यारा बारा तेरा और यह चौदा क्या बात है चौदा परोग जो होते हैं कबुत्रों में पंजाबियों में बहुत अच्छी ब्रीट होती है अपने आप में और अच्छी उडान के मालिक होते हैं इसके साथ फीमल डाली हुई है वो यह है क इसके यह पर है इसके और यह है इसके पंजे अच्छी वीडियो काफी की जो लेंथ है वीडियो की ओ काफी लंबी हो रही है तो इसलिए पार टू डाल देता हूं ताकि आपको भी दिक्कत ना हो परशानी ना हो ठीक है फ्रेंड्स तो शौक आपको काफी हद तक देख शौक किस तरीके का है बागी है शौक जो है कभूतर को पकाड़ के बिल्कुल पास लागे आपके दिखाते हैं ठीक है तो बने रही है लगे रही है तब तक के लिए मिलते फिर आप से चोटे से ब्रेक के बाद